हेलो हमारे यूट्यूब फैमिली, मैं सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आप ही के चैनल Patna ki Asha। देखिए मैं आज आपको क्या बतलाने जा रही हूँ। ये मैं आटा ली हूँ फ्रेंड, ढाई सौ ग्राम आप आटा ले लें। और आटा से देखिए मैं आपको क्या बतला रही हूँ। ये मैं थोड़ा सा इसमें जमाइन और मंगरेला डाली हूँ और थोड़ा सा आप रिफाइन भी डाल लें और उसके बाद इसे बहुत अच्छी तरीके से हमें मिलाना है। देखिए नमक ले लें आप अपने स्वाद के हिसाब से। और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा रिफाइन ऑयल रखूँगी। सरसों तेल का यूज ना करें फ्रेंड, रिफाइन ऑयल का यूज करना है। पहले मैं जवाइन, मंगरेला और नमक रख के इसको इस तरीके से अच्छी तरीके से हमें मिला लेना है। मिला कुछ देर हम इसे इसी तरीके से मिलाएंगे। उसके बाद मैं इसमें इसको जब हमको लगे कि अच्छी तरीके से सब मिल चुका है तब मैं थोड़ा सा रिफाइन ऑयल का यूज करूँगी। देखिए आप थोड़ा सा ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि हमारा आटा ढाई ही सौ ग्राम है। इस तरीके से आप ले और पहले मिला के मैं देख लूँगी कि हमें और ज़रूरत तो नहीं है। मैं इसको अच्छी तरीके से पहले मिलाऊँगी रिफाइन ऑयल को। देखिए अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लग रहा हो फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। आगे बढ़ाइए फ्रेंड, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। देखिए मैं इसी तरीके से इसे मिलाऊंगी। मुझे लग रहा है कि मुझे और इसमें थोड़ा सा ज़रूरत है क्योंकि कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा और डालूंगी, क्योंकि जितना इसको इसमें जितना अच्छा से पड़ेगा ये मोइन उतना अच्छा ये बन के तैयार होगा फ्रेंड। मैं एक आटे से आपको नए डिज़ाइन की नमकीन बताने जा रही हूँ। आप इसे अपने घर पे ज़रूर बनाएं। नमकीन तो आप लोग ज़रूर बनाते होंगे फ्रेंड, पर ये थोड़ा सा मैं नए तरीके से नए डिज़ाइनदार बतला रही हूँ। अब देखिए ये हमारा बहुत अच्छा तरीके से आटा में मिल चुका है। अब देखिए आप लोग को भी देख के लग रहा होगा कि इसमें अब ज़रूरत नहीं है किसी चीज़ का। अब सिर्फ मैं पानी लूँगी और मैं इसे सान लूँगी आटे को। देखिए हमारा आटा हो गया है। अब मैं थोड़ा सा पानी ले लेके मैं सारे आटे को सानूंगी। इस तरीके से हमें आटा को सान लेना है अपने। ज़्यादा पानी नहीं ले फ्रेंड, क्योंकि इसमें पहले से तेल भी है, तो आप थोड़ा हिसाब से पानी लें। और आटा हमारा गीला नहीं होना चाहिए, इसलिए पानी आप हल्का हल्का लेके ही साने। ये हमारा घर का आटा है फ्रेंड, इसीलिए आपको थोड़ा सा ये दिख रहा है अजीब टाइप पे, लेकिन ये मार्केट का आटा रहे तो और ये उजला बने दिखेगा, पर ये घर का आटा है हमारा, इसीलिए मैं आपको चाल उल के भी नहीं दिखाई हूँ कि घर का है तो इसमें कुछ ऐसा है नहीं, क्योंकि चाल फटक के तो हम लोग पिसवाते ही हैं। मार्केट का चीज़ रहता है तो मैं उसे चाल के आपको दिखाती।
ये घर का है तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है, ये साफ़ सुथरा आटा है। देखिए, ये हमारा आटा तैयार है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी नहीं लूँगी। अब मैं इसको इसी तरीके से हाथ में हल्का हल्का लेके इसको इसी तरह तरीके से मैं सान लूँगी। इसे अच्छी तरीके से चिकना करके सान लें। चिकना नहीं भी हो फ्रेंड तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुझे इसकी रोटी तो बनानी नहीं है, नमकीन बनानी है। तो ये मेरा ठीक है, आटा देखिए रेडी हो ही चुका है। अब देखिए मैं क्या करूँगी, मैं सारे बॉल को एक बराबर से बनाऊँगी, ना किसी में कम होना चाहिए ना बेसी होना चाहिए। एक बराबर से आप सारे आटे को बॉल बना लीजिए। इस तरीके से मैं सारे को बॉल बना लूँगी और एक बराबर से करके देखिए मैं सारे को बना ली हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ। देखिए मैं इस तरीके से इसे पतला करके बेल लूँगी। आटा नहीं लगाना है फ्रेंड, आटा ना लगाएँ। हल्का सा आपको अगर दिक्कत हो रहा बेलने में तो आप तेल का यूज कर सकते हैं। इस तरीके से आप बेल लें। इस तरीके से बेलने के बाद देखिए मैं चाकू की मदद से इसे काटूंगी। अब देखिए हमें इसे काटना कैसे फ्रेंड, इसका जो है थोड़ा सा काटने ही में है, काटना ही इसका मेन जो है काम, बाकी कुछ नहीं है। बाकी तो जैसे सब नमकीन हम बनाते हैं वैसे ही है, पर इसका काटना ही एक नया प्रोसेस है। इसीलिए इसे ध्यान से देखिए कि मैं किस तरीके से इसे काट रही हूँ। इस तरीके से देखिए हम काटेंगे, चार कोना करके इस तरीके से मैं काट ली हूँ। अब देखिए मैं बीच से पतला पतला करके काटूंगी। इस तरीके से ध्यान से आप काटे फ्रेंड, हाथ को बचाते हुए आराम से देखिए काट लेना है। ये बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड जब ये बन बन आप चाहें तो इसे बना के अपने घर में डब्बा में स्टोर करके भी रख सकते हैं, जब मन करे तब खा सकते हैं। ये शाम के समय भी नाश्ता में आपको अच्छा लगेगा, चाय के साथ लें, सुबह में चाय के साथ लें, बहुत अच्छा लगेगा। एक डब्बा में आप स्टोर करके भी रख सकते हैं बना के, बच्चे के लंच में भी दे सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि ये तो आटा है, मैदा तो है नहीं जो हानिकारक है। ये आटा है तो आटा का चीज़ तो बच्चे को भी दे ही सकते हैं। इस तरीके से आप बना के इसे डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। देखिए मैं कितना पतला पतला काट रही हूँ। आप चाहें आप थोड़ा मोटा भी काट सकते हैं फ्रेंड, पर मैं आपको मैं दोनों तरीके से आपको बतलाऊंगी, मोटा वाला भी बना के बतलाऊंगी और पतले तरीके से भी बना के बतलाऊंगी। आपको जो सुविधा हो आप उस तरीके से बना सकते हैं। पतला वाला है कि ये ज़्यादा खूब मेहनत तो है फ्रेंड थोड़ा सा, पर बनने के बाद ये बहुत खूबसूरत दिखता है और बड़ा वाला भी अच्छा ही दिखता है। देखिए अब मैं एक एक करके सबको बाहर निकालूंगी। अब बाहर निकालने के बाद मैं एक उंगली की मदद से इसे इस तरीके से देखिए कितना सुंदर बन के रेडी हो गया है।
आप ये नमकीन है, इसे आप बना के अच्छे से एक डब्बा में स्टोर करके रख सकते हैं। देखिए, कोई मेहनत तो नहीं लगा, बस एक उंगली की मदद से सबको एक एक करके निकाल लेना है बाहर। एक उंगली की मदद से आप इसको इस तरीके से बना लें। है ना सिंपल, आसान और नया नया डिज़ाइन भी है। आप लोग भी अपने घर पे ज़रूर बनाएँ एक बार ये। देखिए, ये हमारा देखिए कितना सुंदर तैयार हो रहा है। अब मैं सभी को इसी तरीके से निकाल निकाल के बना के पहले रख लूँगी, फिर मैं आपको छानूँगी इसे तेल में, रिफाइंड ऑयल में हीट होने के लिए, गर्म होने के लिए रख दी हूँ। इसे ज़्यादा हीट ऑयल में नहीं करना है फ्रेंड, थोड़ा सा मीडियम आंच में ही बनाएँ, क्योंकि ये थोड़ा सा भीतर तक सीझेगा। देखिए मैं, देखिए हमारा ये कुछ इस तरीके से बन रहा है। मैं डाल चुकी हूँ ऑयल में। देखिए हमारा इस तरीके से इसे थोड़ा सा मीडियम ऑयल में ही बनाएँ, मीडियम आंच में बनाएँ, सॉरी मीडियम आँच में ही बनाएँ, क्योंकि ये थोड़ा सा भीतर तक ये सीझेगा। तेज़ आंच में ही हमारा ऊपर से तो पक जाएगा फ्रेंड, पर अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसीलिए मीडियम आंच पे ही बनाएँ इसे। अब देखिए मैं आपको, वो तो मैं पतला पतला वाला आपको बता चुकी थी। अब मैं देखिए आपको, आप चाहिएगा तो थोड़ा सा मोटा और बड़ा वाला में भी बना सकते हैं। देखिए अब मैं अब मैं बस इससे अब ज़्यादा मैं इसको नहीं कट करूँगी। वो पतला पतला में थोड़ा सा टाइम लेता है, मेहनत तो कुछ नहीं है फ्रेंड, पर हाँ थोड़ा सा समय लग जाता है। इसमें आपको है कि आप ये जल्दी जल्दी आप कर लेंगे। इस तरीके से देखिए अब मैं सबको कट कर ली हूँ। अब कट कर लेने के बाद देखिए मैं एक एक करके इसमें से भी उसी तरीके से निकालूँगी और निकालने के बाद मैं उसी तरीके से इसे तेल में छान लूँगी। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। अगर आपको किसी चीज़ का वीडियो चाहिए, देखिए मैं पहले भी बहुत सारे रेसिपी का वीडियो डाली हूँ। अगर आपको केले का कोफ्ता चाहिए, मिक्सचर का वीडियो चाहिए, दालमोट घर में कैसे बनाएं, ये सब मैं बहुत सारा वीडियो डाली हूँ फ्रेंड। आप एक बार हमारे पुराने वीडियो को भी देख सकते हैं। किसी रेसिपी का चाहिए तो आप मक्खन से घी और पनीर कैसे बनाएं फ्रेंड, मैं इसका भी वीडियो डाली हूँ, आप वो भी देख सकते हैं। देख के आप अपने घर पे बना भी सकते हैं। इससे हमारा वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। मैं बहुत सारा वीडियो डाली हूँ फ्रेंड। देखिए ये हमारा रेडी है, बन गया। मैं छान के भी आपको कुछ दिखा दी। और फिर देखिए मैं थोड़ा सा ये बड़ा बड़ा बना रही हूँ, ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा। देखिए मैं ये सारे बना ली हूँ। अब मैं तेल में इसको डालूँगी। देखिए तेल हमारा थोड़ा सा लगता है कम गर्म है, इसीलिए मैं मैं बोली ही हूँ कि मैं इसको मीडियम आंच में बनाना है, क्यों ये भीतर तक थोड़ा सीझना चाहिए, तभी जाके ये क्रंची बनेगा।
पर विश्वास मानिए फ्रेंड, बहुत टेस्टी बनता है, खाने पर तो बहुत अच्छा लाजवाब लगता ही है। आटे का है भी, कोई दिक्कत नहीं है, हेल्थ के लिए भी कोई हानिकारक नहीं है। देखिए ये हमारा छना छना रहा है। इसको आप आराम से बनाएं, हड़बड़ाएँ, हड़बड़ाने से तो ख़राब ही हो जाएगा, इसलिए हड़बड़ाएँ नहीं, आप आराम से इसे इसी ते, तेल में इसको इस तरीके से छानें। अगर आपको किसी चीज़ की रेसिपी का वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए फ्रेंड, मैं कोशिश करूँगी आपको बताने का। और बाकी मैं बहुत सारे वीडियो डाली ही हूँ, पनीर से आप, मक्खन से आप पनीर कैसे बनाएं उसका भी वीडियो डाली हूँ फ्रेंड, आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब इसे मैं हल्का हल्का पलट दूँगी, ये दोनों तरफ तरी तरफ से सीज जाए, अच्छी तरीके से पक जाए। मैं दोनों तरफ से इसको इसी तरीके से चलाते रहूँगी बीच बीच में। इसको अच्छी तरीके से हमें पकाना है इसी तरीके से फ्रेंड। देखिए हमारा ये बहुत अच्छा लगता है, डिजाइनदार भी है, थोड़ा अलग भी है, कुछ नया, तो अच्छा लग रहा है देखने में भी, खूबसूरत लग रहा है। देखिए आप अपने घर पे एक बार ज़रूर इसे बनाएं। देखिए ये अब हमारा, मैं इसको थोड़ा सा ज़्यादा लाइट वेट बनाऊंगी क्योंकि ये आटा है, तो मैं थोड़ा सा इसको देखिए इस तरीके का थोड़ा सा सुनहरा कलर का हो जाए तो आप इसे बाहर निकाल दें। देखिए देखिए फ्रेंड, ये हमारा बनके रेडी हो चुका है, कितना खूबसूरत लग रहा है। आप अपने घर पे एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे वीडियो को, चैनल को। और मिलूँगी फिर नेक्स्ट वीडियो में आपसे। देखिए ये कितना क्रंची बना हुआ है, आप इसे खा के एक बार देखिए और बतलाइए ये कैसा बना है फ्रेंड। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक.